Books that speak में आप सभी का स्वागत है। आज पूरे एक मिनट के लिए सूरज चांद के पीछे गायब हो जाएगा और तब सूरज के बजाय आग का एक घेरा ही दिखाई देगा। रत्ना बहुत उत्साहित है। आइए तारामंडल में बीतने वाले उनके एक दिन पर दृष्टि डालते हैं। कहानी का शीर्षक है रत्ना और आग का घेरा। Original story Ratna and the ring of fire by Pratham Books. कहानी लिखी है नंदिता जयराज, चित्रांकन Shivam Choudhary, हिंदी में अनुवाद एम ए Sameer. कहानी का वाचन Asawari Doshi. आज का दिन अनोखा है। पूरे एक मिनट के लिए सूरज चांद के पीछे छिप जाएगा। जहां एक चमकीली सुनहरी गेंद हुआ करती थी, वहां अब आग का एक पतला सा घेरा रह जाएगा। आज सूर्य ग्रहण है। रत्ना तारामंडल में एक खगोल शास्त्री है। रत्ना और उनके दोस्त सूर्य ग्रहण को लेकर बहुत उत्साहित है। आखिरकार ये एक ऐसा दृश्य है जिसे हर कोई देखना चाहेगा। रत्ना ब्रह्मांड के कई रहस्यों को जानती है, जैसे कि जब अरबों साल पुराना तारा नष्ट होता है तब क्या होता है और सूरज चांद के पीछे कैसे गायब हो जाता है। रत्ना लोगों को तारों, ग्रहों और दूर स्थित आकाशगंगाओं के सबसे अच्छे दृश्य दिखाती है। कभी टेलीस्कोप के द्वारा, कभी अपने sky theatre के द्वारा और कभी-कभी जंतर मंतर जैसी प्राचीन वेधशालाओं द्वारा। आज रत्ना की मेज पर दो सौ ग्रहण देखने वाले चश्मे रखे हुए हैं। ग्रहण देखने के लिए इन चश्मों को अवश्य पहनना चाहिए। दो सौ आगंतुक टेलीस्कोप और प्रोजेक्शन बॉक्स में जाते हैं और आसमान में चंद्रमा के पीछे छिपे सूर्य को करीब से देखते हैं। जल्दी ही सूर्य ओट से बाहर आया। अब रत्ना के पास उनके लिए और भी कुछ खास है। वो आगंतुकों को एक गुंबददार छत वाले अंधेरे कमरे में ले जाती है। ये sky theatre है। ये वही जगह है जहां पर रत्ना ने एक विशाल प्रोजेक्टर रखा हुआ है। हर कोई कुर्सी पर पीछे की ओर झुक जाता है और ऊपर की ओर देखता है और इस तरह छत रात के आसमान में बदल गई है। रत्ना उन्हें अब ब्रह्मांड की यात्रा पर ले जाएगी।
ये कहानी rathnashree nandiwada के जीवन के एक दिन का विवरण है, जो दिल्ली में नेहरू तारामंडल की निदेशक थी। rathnashree nandiwada, इनका जीवन घटनाक्रम। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ rathnashree nandiwada का जन्म हैदराबाद में हुआ। उन्नीस सौ बयानवे से लेकर उन्नीस सौ छियानवे युग्म तारा यानी कि बाइनरी स्टार्स के जीवन चक्र पर शोध के लिए उन्हें मुंबई के Tata Institute of Fundamental Research में पी एच डी से सम्मानित किया गया। उन्होंने दुनिया भर की प्रयोगशालाओं में काम किया है। उन्नीस सौ छियानवे वो एक वरिष्ठ खगोल विज्ञान शिक्षक के रूप में दिल्ली के नेहरू तारामंडल से जुड़ी। उन्नीस सौ निन्यानवे वो तारामंडल की निदेशिका बनी। ईस्वी सन दो हज़ार रत्नाश्री ने स्कूली छात्रों के लिए दिल्ली और जयपुर के जंतर मंतर को बहाल करने और उन्हें खुली भौतिकी की प्रयोगशालाओं के रूप में उपयोग करने के लिए एक परियोजना शुरू की। दो हज़ार चौदह वो Astronomical Society of India's Public Outreach and Education Committee की अध्यक्षा बनी। नौ मई दो हज़ार इक्कीस कोविड नाइन्टीन के कारण रत्नाश्री का निधन हो गया। कैसी लगी ये आपको कहानी? तो ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए books that speak ये हमारी चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और बहुत सारे पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। तो मिलते हैं फिर अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।